वेल गाइस, अगर आप एक credit card लेने का सोच रहे हैं तो आज की इस video में हम आपको एसबीआई का credit card लेने का कंप्लीट जो प्रोसेस है उसको स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाले हैं। बेसिकली एसबीआई तीन प्रकार का credit card प्रोवाइड करती है। पहला है सिंपली credit card, दूसरा सेव credit card एंड तीसरा जो है cashback credit card. Simply credit card and save credit card का जो एनुअल फी है वो चार सौ निन्यानवे है एंड कैशबैक credit card जो एनुअल फी है वो नौ सौ निन्यानवे है। तो किस प्रकार से गाइस हमें कौन सा credit card apply करना है, कौन कौन सा स्टेप हमें फॉलो करना है जिससे कि इंस्टेंट के इंस्टेंट हमें credit card मिल जाए, तो आप तीन इजी स्टेप में अपना credit card ले सकते हैं आसानी के साथ। तो चलिए गाइस फटाफट से करते हैं इस video को शुरू एंड जानते हैं कि कैसे credit card लेना है। Credit card apply करने के लिए आपको video के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट आप इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ का होम पेज का यूजर इंटरफेस कुछ इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अब इस पेज में जैसे आ जाते हैं गाइस तो नीचे आपको स्टार्ट अप्लाई जर्नी का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं simply click SBI card का ऑप्शन दिया जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पर्सनल डिटेल्स आपको फिल करना होगा, professional details and KYC details आपको फिल करना होगा। तीन ईजी स्टेप में आप अपना credit card ले सकते हैं। आप यहाँ से बेनिफिट्स चेक कर सकते हैं, व्यू बेनिफिट्स पे क्लिक करके तो आपको यहाँ पे इसका पूरा बेनिफिट दिखाया गया है, रिवॉर्ड वगैरह जो भी है आप यहाँ से इसको देख सकते हैं। तो नीचे अभी हम ओके कर देते हैं और यहाँ पे गाइस आपको पर्सनल डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इस पेज पे चले आना है। तो सबसे पहले गाइस आपको यहाँ पे my name इसका ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम इंटर करना है, नीचे मिडल नेम इंटर करना है, लास्ट नेम, then नीचे आपको मोबाइल नंबर का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर इंटर करेंगे एंड उसके बाद कंटिन्यू कर देंगे। जैसे कंटिन्यू करेंगे आपके मोबाइल नंबर पे एक सिक्स डिजिट का ओटीपी सेंड किया जाएगा, ओटीपी को यहाँ इंटर करेंगे, then confirm OTP के सेक्शन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पेज आपके सामने माई करंट रेसिडेंशियल सिटी का आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको अपने सिटी का नेम इंटर करना है। जैसे आप अपने सिटी का नेम इंटर करते हैं तो यहाँ पे कुछ लोगों को दिक्कत होती है, जैसे कि गाइस अगर आपका उतना पॉपुलर सिटी नहीं है, अगर नहीं आ रहा है, अपने एरिया के नजदीकी जो पॉपुलर सिटी है उसका नेम इंटर करेंगे तो आपका जो सिटी है वो शो हो जाएगा। तो आने के बाद यहाँ पे कंफर्म सिटी पे क्लिक करेंगे तो हमारा सिटी शो हो गया। अब नेक्स्ट पेज आ गया हमारे सामने माई पेन इसका। यहाँ पे गाइस आपको अपना पेन नंबर इंटर करना है, नीचे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ इंटर करना है जो कि पैन कार्ड में मौजूद है। उसके बाद गाइस नीचे आपको कंफर्म का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो सिंपली कंफर्म पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज आ जाएगा माय मदर्स नेम इसका, तो यहाँ पे आपको अपने मदर्स का नेम इंटर करना है, ईमेल आईडी इंटर करना है। नीचे के साइड में स्क्रॉल करेंगे, आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना, आपको एक टर्म्स का बॉक्स दिख रहा होगा, बॉक्स पे क्लिक करके कंटिन्यू टू स्टेप टू पे क्लिक कर देंगे तो दूसरा स्टेप आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे गाइस आपको अपना प्रोफेशन डिटेल्स देना है कि आप सैलरीड पर्सन है या सेल्फ एम्प्लॉयड है या फिर रिटायर्ड पर्सन है।
जो भी आप यहाँ अपने हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। देन नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा होगा तो कंटिन्यू कर देंगे। अगला पेज आपके सामने आ जाएगा। तो जैसा कि यहाँ पे अगर आप सैलरीड पर्सन सेलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पे अपने कंपनी का नेम इंटर करना होगा, या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड भी है तो कंपनी का नेम या फिर जो भी बिजनेस है उसको यहाँ इंटर करेंगे। नीचे आपको माई डेजिग्नेशन का ऑप्शन दिख रहा होगा तो यहाँ डेजिग्नेशन इंटर करेंगे। जैसे कि अगर आपका ओनर है तो ओनर सेलेक्ट करेंगे, पार्टनरशिप है तो पार्टनर यहाँ इंटर करेंगे। देन उसके बाद नीचे आपको कंटिन्यू के सेक्शन पे क्लिक कर देना है। अगला पेज आपके सामने आ जाएगा प्रोफेशनल डिटेल्स। यहाँ पे आपको अपना एड्रेस पूरा इंटर करना होगा, जैसे कि दिख रहा होगा address line one, address line two, landmark, pin code, city, state, सारा कुछ यहाँ फिल करने के बाद आपको कंटिन्यू टू स्टेप थ्री पे नीचे क्लिक कर देना है। अगला पेज आ जाएगा केवाईसी का, तीसरा स्टेप आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे guys continue to digi locker पे क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको रीडायरेक्ट डिजी लॉकर के पेज पे इंटर कर देगा। यहाँ पे गाइस आपको अपना आधार नंबर इंटर करना है। देन आपको जो कैप्चा दिख रहा है कैप्चा को यहाँ फिल करके नेक्स्ट कर देंगे। अब आपके आधार कार्ड से लिंकेड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, ओटीपी को यहाँ इंटर करेंगे। देन आपको कंटिन्यू के सेक्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे गाइस आपको सिक्स डिजिट का सिक्योरिटी पिन इंटर करना होगा। जैसा कि आपने अगर डिजी लॉकर जब बनाया होगा उस समय आपको ये पिन बनाने को कहा जाता है, उसी पिन को इंटर करेंगे। अगर बाय द वे अगर आप अपना पिन भूल गए हैं तो आपको यहाँ पे फॉरगॉट सिक्योरिटी पिन का भी ऑप्शन दिया जाता है, आप यहाँ से फॉरगॉट भी कर सकते हैं। देन उसके बाद कंटिन्यू कर देंगे। तो बहुत से लोगों के पास अभी डिजी लॉकर नहीं बना हुआ है, तो डिजी लॉकर किस प्रकार से फर्स्ट टाइम बनाते हैं उसके लिए हमने एक अलग सी वीडियो बनाई हुई है। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो के बाद आप उस वीडियो को एंड में देख लीजिएगा। अभी हम जस्ट यहाँ कंटिन्यू कर देंगे। अगला पेज आ जाएगा परमिशन का, तो आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। अब नेक्स्ट पेज में गाइस आपका यहाँ पे पूरा आधार कार्ड से आपका डिटेल्स पूरा फेच कर लेगा। तो यहाँ पे आपका पूरा एड्रेस शो कर जाएगा। आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आपको नीचे डायरेक्ट कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगला पेज आ जाएगा आपके सामने रेसिडेंशियल एड्रेस का। तो गाइस यहाँ पे आपको अपना करंट एड्रेस इंटर करना है। जैसे कि गाइस अगर आप दूसरी जगह अभी शिफ्ट हो गए हैं या फिर आप करंट में कहीं और रहते हैं, अपने आधार कार्ड वाले एड्रेस पे नहीं रहते, आपको यहाँ पे करंट का जो एड्रेस है उसको यहाँ इंटर करना है। बाय द वे गाइस अगर आप किसी सिटी में रहते हैं तो सिटी का एड्रेस ज्यादा बेटर रहेगा आपके लिए, इससे आपको credit card आसानी के साथ मिल जाएगा। उसके बाद कंटिन्यू जैसे करेंगे आपके सामने यहाँ पे आपका credit card का केवाईसी वेरिफिकेशन के पेज में ले आएगा। तो यहाँ पे आपका credit card का डेमो शो कर जाएगा, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। और नीचे आपको लिखा दिख रहा होगा complete the KYC verification to get your card. तो आपको केवाईसी करना है तो नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको कंटिन्यू कर देना है। केवाईसी करने के लिए आपको यहाँ पे अपना एक सेल्फी अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे नीचे आपको क्लिक नाउ का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको सिंपली इस पे क्लिक करके अपना एक जो फ्रंट कैमरा से सेल्फी कैप्चर करके अपलोड कर देना है। अगला पेज आपके सामने आ जाएगा कुछ इस प्रकार से। तो यहाँ पे बताया जा रहा है गाइस कि आपको आपको बैंक का डिटेल्स फिल करना है। जैसे बैंक का डिटेल्स फिल करेंगे तो आपके अकाउंट में एक रुपया क्रेडिट किया जाएगा और उसी बैंक खाते से आपको एक रुपया डेबिट भी करके दिखाना होगा। उसके बाद आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। तो कैसे करना है video में हम स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। उसके लिए फ्रेंड्स आपको नीचे ऑप्शन दिख रहा होगा स्टार्ट विथ पार्ट वन का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे आपको इस पेज पे ले आएगा। यहाँ पे गाइस आपको सबसे पहले अपना बैंक का नेम यहाँ इंटर करना होगा। उसके बाद बैंक अकाउंट नंबर इंटर करेंगे, जिस भी बैंक में खाता है अकाउंट को एक बार कंफर्म करेंगे। नीचे आपको आईएफएससी कोड इंटर करना है। उसके बाद नेक्स्ट कर देंगे। जैसे नेक्स्ट करेंगे आपके सामने यहाँ पे कंटिन्यू टू पे रुपये वन का पेज आ जाएगा। आपके अकाउंट में एक रुपया क्रेडिट कर दिया गया है। अब आपको एक रुपया डेबिट करना होगा, तो उसके लिए नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। एंड गाइस आपको यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है kindly transfer only from the Union Bank of India, जैसे कि आपका जिस भी बैंक में खाता है उसमें आपको ट्रांसफर करना होगा। नेक्स्ट जैसे करेंगे आपको यहाँ पे पेमेंट करने के पेज पे ले आएगा। तो यहाँ पे आप अपने यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं। अपना यहाँ यूपीआई पिन इंटर करेंगे एंड नीचे आपको मेक ए पेमेंट का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो उस पर क्लिक कर देंगे। तो हमारा पेमेंट कंप्लीट हो गया, हमने एक रुपया डेबिट भी कर दिया अपने खाते से। तो यहाँ पे देख सकते हैं पेमेंट सक्सेसफुल का पेज आ गया। योर ट्रांजेक्शन आईडी यहाँ पे आपका शो कर जाएगा। Thank you for complete the KYC verification. तो हमारा केवाईसी कंप्लीट हो चुका है गाइस। तो अब हमें इस पेज पे ले आया submit your application to get your card. तो अब आपको सबमिट करना होगा एंड आपको यहाँ पे सिंपली credit card का जो लिमिट दिया गया है हमारे सिविल स्कोर के वजह से वो यहाँ पे शो कर रहा है and annual fee renewal fee जो है वो यहाँ पे शो कर रहा है। आप इस चीज को चेक कर लेंगे यहाँ और नीचे आपको नेक्स्ट कर देना है। जैसे नेक्स्ट करेंगे अब यहाँ पे देख सकते हैं गाइस हमारा जो credit card है उसका वर्चुअल कार्ड यहाँ पे शो कर रहा है और ऊपर लिखा भी गया है your card usage has been modified. तो आपका credit card कुछ इस प्रकार से इंस्टेंट के इंस्टेंट मिल जाएगा। एंड आप यहाँ नीचे देख सकते हैं your physical card will be delivered to your residence address within five से सेवन डे। आपको पाँच से सात दिन के अंदर आपका जो फिजिकल credit card है वो आपके एड्रेस पे मिल जाएगा। सो गाइज इस प्रकार से आप आसानी के साथ एसबीआई का सिंपली credit card ले सकते हैं। यही लेटेस्ट प्रोसेस है अभी का। आशा करते हैं कि इस video के माध्यम से आप credit card एसबीआई में अप्लाई करना सीख गए होंगे। अगर हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे क्लिक कर ले ताकि हमारे चैनल पे नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। मिलते हैं गाइस एक नई वीडियो के साथ, अभी के लिए बेस्ट ऑफ लक फ्रेंड।